नमस्कार दोस्तों, यहाँ पे फ्रेंड्स बात करेंगे आज एक बिल्कुल नई वैकेंसी की जिसका काफ़ी लंबे अरसे से, लंबे समय से इंतज़ार था छात्रों को। सरकार तो काफ़ी सुपर फास्ट स्पीड में काम कर रही है, अब आप भी अपनी तैयारी को सुपर फास्ट कर दीजिए, नहीं तो आप ऐसे ही कोसते रह जाएंगे कि वैकेंसी नहीं आती है, वैकेंसी आएगी आके चली जाएगी, आप घर पे बैठे रह जाएंगे और हम ऐसा बिल्कुल नहीं चाहते हैं। बहुत सारे स्टूडेंट जॉब कर रहे हैं हमारी वीडियोस देख के, क्योंकि सही समय पे सही इन्फॉर्मेशन अगर आपको मिल जाए आपकी भी नौकरी लग सकती है। ये वैकेंसी फ्रेंड्स आपको बता दें कि 10 से 12 साल पहले से ही लोग इंतज़ार कर रहे हैं कि आईटीआई औद्योगिक संस्थान जो बिहार के अंदर है, आईटीआई कॉलेजेस हैं, उसके अंदर परमानेंट तौर पे आईटीआई में पढ़ाने वाले इंस्ट्रक्टर्स की वैकेंसी नहीं आई थी। अभी संविदा कर्मी और जो गेस्ट इंस्ट्रक्टर्स हैं उनके द्वारा ये कार्य लिया जा रहा है। लेकिन अभी फ्रेंड्स ये जो वैकेंसी मैं आपको बताने वाला हूँ ये एक परमानेंट वैकेंसी है। और मैं आपको बता दूं कि यहाँ पे डिग्री और diploma यानी कि पॉलिटेक्निक और btech वालों के लिए वैकेंसी है। जो आईटीआई किए थे उनके लिए ये वैकेंसी आके चली गई है, एग्जामिनेशन भी हो चुका है। यानी कि अगर आप आईटीआई भी थे और आपके पास 3 साल का एक्सपीरियंस था तो उन लोगों के लिए वैकेंसी का एग्जामिनेशन भी ले लिया गया है। दो एक महीने पहले फॉर्म फिलअप हुआ था और इसी महीने एग्जामिनेशन कंडक्ट कराया गया है। तो जो लोग ये वीडियो देख रहे होंगे पूरा अच्छे से देखिएगा कि आपका संभावित एग्जामिनेशन कब हो सकता है, क्या-क्या पूछे जा सकते हैं, सारी चीज़ें हम लोग इस वीडियो में देखेंगे। ठीक है, क्वालिफिकेशंस वगैरह मैंने पहले बहुत बार बताया हुआ है, एक बार और थोड़ा सा आप लोग को बता देंगे कि क्या क्वालिफिकेशंस चाहिए। लास्ट तक बने रहिएगा और हमारी वीडियोस फ्रेंड्स अगर अच्छी लगती है तो लाइक सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा, क्योंकि हमारी कोशिश होती है कि बिल्कुल सही जानकारी आपको दें। तो फ्रेंड्स आपके स्क्रीन पे जैसा कि मैंने बताया कि डिग्री और diploma वालों के लिए वैकेंसी निकाली गई है। तो सबसे पहले आपको यहाँ पे देखिए 15 सितंबर को ये बिहार तकनीकी सेवा आयोग के वेबसाइट पे ये डाला गया है। और ये सबसे बड़ी बात है कि एक परमानेंट जॉब है, ऐसा नहीं है कि संविदा के तौर पे आप काम करेंगे। यहाँ पे तकनीकी सेवा आयोग के द्वारा आपकी बहाली ली जाएगी और आप एक परमानेंट श्रम संसाधन विभाग के एम्प्लॉय के तौर पे काम करेंगे। ठीक है, तो व्यवसाय अनुदेशकों के विभिन्न पदों पर नियुक्ति हेतु विज्ञापन की सूचना। ठीक है, इससे पहले फ्रेंड्स आईटीआई वाला जो भी फॉर्म फिलअप किया था, जिन्होंने आईटीआई किया है और फॉर्म फिलअप करके एग्जामिनेशन दिया हुआ था, उनके क्वेश्चन पेपर्स के लिए बहुत सारे लोग कमेंट कर रहे हैं। तो फ्रेंड्स ऑनलाइन एग्जामिनेशन हुआ था, जिन्होंने दिया है आप उनसे बात करके थोड़ा बहुत हिंट ले सकते हैं और इस वीडियो में भी थोड़ा बहुत हम लोग हिंट देने वाले हैं। लेकिन ये और वो डिफरेंट थिंग है, क्योंकि फ्रेंड्स आईटीआई लेवल पे जिन्होंने फॉर्म भरा था, जिनका एग्जामिनेशन हुआ है, वो एक वर्कशॉप इंस्ट्रक्टर के तौर पे काम करेंगे, यानी कि ज़्यादा प्रैक्टिकल्स वो लोग कंडक्ट करवाएंगे, लैब वगैरह जो होता है। और यहाँ पे डिग्री और diploma वाले क्लासेस लेंगे, जैसे कि एक लेक्चरर क्लासेस लेते हैं किसी भी कॉलेज के अंदर, तो ठीक आईटीआई के अंदर पढ़ाने के लिए यहाँ पे आप लोगों को क्लासेस लेना पड़ेगा। तो आपके क्वेश्चन का लेवल भी क्या होगा मैं आगे आपको जरूर बता देता हूँ। उससे पहले फ्रेंड्स आप ये नोटिस देख लीजिए। श्रम संसाधन विभाग बिहार पटना के अंतर्गत निदेशालय नियोजन एवं प्रशिक्षण बिहार पटना के अधीनस्थ विभिन्न औद्योगिक प्रशिक्षण संस्थानों में विभिन्न विभाग व्यवसाय अनुदेशकों की रिक्त पदों पर डिग्री और diploma योग्यताधारी नियुक्ति के लिए ऑनलाइन आवेदन 19 सितंबर से लेकर 18 अक्टूबर तक निर्धारित की गई है। तो डिग्री diploma उत्तीर्ण अभ्यर्थियों के लिए 29 अलग अलग व्यवसायों की पदवार एवं ग्रुपवार रिक्तियों की विवरण यहाँ पे आप देख सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे सबसे बड़ी चीज़ है कि यहाँ बताया गया है कि फ्रेंड्स जो आपका ये जो पोस्ट है ये आपको उनतीस अलग अलग ट्रेड्स यानी कि आईटीआई में 29 ट्रेड्स की पढ़ाई होने वाली है, उसके लिए निकाली गई है। और ट्रेड्स जो भी आपके स्क्रीन पे यहाँ पे दिख रही होगी, जिसको ग्रुप्स में बांटा गया है, टोटल पंद्रह ग्रुप है और पंद्रह ग्रुप के अंदर टोटल उनतीस आपको ट्रेड्स यहाँ पे दिखाया गया है, ठीक है। अब इसमें फ्रेंड्स आप अपनी अपनी ट्रेड्स के अनुसार सीट्स देख सकते हैं। बहुत सारे लोग कंफ्यूज होंगे कि मेरा ये ट्रेड है diploma में, डिग्री में, मैंने इस ब्रांच से किया है तो मैं किसके लिए एलिजिबल रहूँगा, ठीक है। तो आपने पढ़ाई करी होगी तो आपको समझ में आ रहा होगा कि जैसे कि अगर यहाँ पे मनीष मशीनिस्ट है, रेफ्रिजरेशन एवं एयर कंडीशनिंग टेक्नीशियन है, तो देखिए रेफ्रिजरेटर एवं एयर कंडीशन टेक्नीशियन है तो उनके लिए हो सकता है इलेक्ट्रॉनिक्स वाले एलिजिबल हों, फिटर के लिए, टर्नर के लिए मैकेनिकल वाले और सिविल वाले में से कोई एलिजिबल होंगे। ठीक उसी प्रकार आपको आपने जो भी सब्जेक्ट स्टडी किया होगा उसके अनुसार आप देख सकते हैं, ठीक है। एग्जाम्पल के तौर पे फ्रेंड्स अगर नीचे की बात करें तो यहाँ पे आप देख सकते हैं इलेक्ट्रीशियन के लिए इलेक्ट्रिकल वाले होंगे, इलेक्ट्रॉनिक मैकेनिकल के लिए सॉरी इलेक्ट्रॉनिक्स मैकेनिक के लिए इलेक्ट्रॉनिक्स वाले होंगे, वायरमैन के लिए इलेक्ट्रिकल वाले होंगे, इलेक्ट्रीशियन पावर डिस्ट्रीब्यूशन के लिए इलेक्ट्रिकल वाले होंगे। तो ठीक इसी प्रकार आपको खुद से देखना है अच्छे से। और अगर आप मैकेनिकल ब्रांच से हैं तो आपके लिए स्पेशल यहाँ पे इंजीनियरिंग ड्राइंग के लिए भी अप्लाई कर सकते हैं। मतलब इंजीनियरिंग ड्राइंग के लिए तो कोई भी कर सकता है, diploma वाले, btech वाले, और साथ में वर्कशॉप कैलकुलेशन के लिए भी कोई भी कर सकता है। तो अच्छी खासी यहाँ पे टोटल सीटें हैं और ट्रेड वाइज आप अपनी सीटें देख सकते हैं स्क्रीन पे। चलिए मैं अब आपको सबसे पहले इसका जो क्या वेतन स्तर रह सकता है, क्या आपको सैलरी मिल सकती है, वो मैं आपको दिखा देता हूँ। तो फ्रेंड्स आपके स्क्रीन पे दिख रहा होगा यहाँ पे कि जो पिछली बार vacancy अभी भरी गई थी आईटीआई लेवल की, तो यहाँ पे टर्नर का एग्जाम्पल के तौर पे मैं दिखा रहा हूँ कि वेतनमान जो आपका है तिरानवे सौ से चौंतीस हज़ार आठ सौ और ग्रेड पे बयालीस सौ है और वेतन स्तर लेवल छः का है। क्योंकि ये आईटीआई लेवल की vacancy है तो यहाँ पे लेवल छः बहुत अच्छा लेवल हो जाता है। और अगर बिहार के अंदर btech लेवल की कोई vacancy आती है तो उसका लेवल कम से कम सेवन रहता है, लेवल सेवन की vacancy होती है। अब देखना यह है कि फ्रेंड्स 18 तारीख को जब इसका फुल नोटिफिकेशन डाला जाता है तो उसमें क्या लेवल सेवन देखने को मिलेगा हमें या लेवल सिक्स ही देखने को मिलेगा। लेवल सिक्स पे भी अगर आपकी इतनी वेतनमान आपका रहता है, ग्रेड पे बयालीस सौ रहता है, तो आसानी से साठ हज़ार के आसपास आपकी सैलरी रहने वाली है। तो अच्छी खासी सैलरी आपको यहाँ पे मिल जाएगी अगर लेवल सिक्स का भी आता है तो। लेकिन उम्मीद है कि क्योंकि btech लेवल पे जो vacancy आती है उसमें लेवल सेवन रहता है तो उस लेवल उस अनुसार आपकी सैलरी और ज़्यादा बढ़ सकती है। तो कोई भी फर्जी इन्फॉर्मेशन हम लोग देते नहीं हैं, तो इंतज़ार कर लीजिएगा अठारह तारीख को देखते हैं कि क्या गवर्नमेंट ने डिसाइड किया है diploma और btech वालों के लिए। अभी फ्रेंड्स आपको शैक्षणिक योग्यता बता देता हूं कि कौन लोग अभी आवेदन कर पाएंगे जो btech वाली vacancy आई है उसको। तो सबसे पहले फ्रेंड्स आपकी शैक्षणिक योग्यता यहाँ पे देखिए आईटीआई में लिखा हुआ है कि आपका जो ट्रेड है उसका आईटीआई सर्टिफिकेट रहना चाहिए था, लेकिन वो आईटीआई के लिए ये पीडीएफ है। अभी फ़िलहाल अगर आपने जिस भी ट्रेड से diploma या btech किया है तो वो आपका रहना चाहिए। और साथ में अनुभव की बात करें तो अगर आप diploma होल्डर हैं तो आपको कम से कम दो साल का एक्सपीरियंस चाहिए। अब आपके माइंड में आ रहा होगा कि दो साल का एक्सपीरियंस हम कहाँ से लेके आए, तो दो साल का एक्सपीरियंस अगर आप किसी भी प्राइवेट लिमिटेड कंपनी में अपने ट्रेड के, यानी कि जिस भी ब्रांच से आप स्टडी किए हैं उसी से संबंधित नौकरी कर रहे हैं, या फिर किसी भी रजिस्टर्ड संस्थान में आप वहाँ पे पढ़ाने का काम कर रहे हैं, तो आप यहाँ पे वहाँ से सर्टिफिकेट लेके आप इसमें देंगे दो साल का diploma वाले। वहीं btech की बात करें तो वो एक साल का सर्टिफिकेट सेम, अगर आप किसी प्राइवेट लिमिटेड कंपनी में काम कर रहे हैं या फिर किसी संस्थान से जुड़े हुए हैं, पढ़ाने का काम कर रहे हैं, रजिस्टर्ड, फर्जी नहीं, तो आप वहाँ से एक साल का सर्टिफिकेट बनवा के दे सकते हैं, ठीक है। और ये vacancy फ्रेंड्स बिहार के बाहर के कैंडिडेट्स भी आवेदन कर सकते हैं एज अ जनरल कैंडिडेट, ठीक है। सामान्य जाति के तौर पे बिहार के जितने बाहर वाले कैंडिडेट हैं वो भी आवेदन कर सकते हैं, और बिहार के जो कैंडिडेट हैं उनको ही केवल आरक्षण का लाभ मिलेगा। बहुत कॉमन सी बात है, लेकिन फॉर्म कोई भी भर सकता है, ठीक है। अब बात करते हैं फ्रेंड्स, आपको मैंने बता दिया कि आपका जो भी क्वालिफिकेशन है वो आपका ट्रेड जो भी आपने पढ़ा है वो रहेगा, और diploma के लिए दो साल का एक्सपीरियंस और btech के लिए एक साल का एक्सपीरियंस रहने वाला है इस vacancy को फिलअप करने के लिए। और साथ में बेनिफिट किनको है यहाँ पे, तो जिन्होंने फ्रेंड्स आपको सी I T S का कोर्स किया हुआ है, सी I T S का एक साल का एक कोर्स होता है, भारत सरकार के द्वारा ट्रेनिंग दी जाती है। जिस प्रकार से किसी भी स्कूल में पढ़ाने के लिए बीएड एक कोर्स होता है और डीएलएड एक कोर्स होता है, आपने पता जानते ही होंगे बीएड डीएलएड के बारे में। तो ठीक उसी प्रकार फ्रेंड्स अगर आईटीआई के अंदर पढ़ाना चाहते हैं तो सी I T S नाम का एक कोर्स होता है, यानी कि क्राफ्ट इंस्ट्रक्टर ट्रेनिंग स्कीम, ठीक है। पहले सी टी आई के नाम से लोग जानते थे। तो जिन्होंने ये किया होगा उनको फ़ायदा मिलेगा। क्या फ़ायदा मिलेगा पहले वो आपको मैं समझा देता हूँ कि जैसे फ्रेंड्स आपका यहाँ पे सिलेक्शन कैसे होना है। तो फ्रेंड्स देखिए, सबसे पहले आपका जो लिखित परीक्षा है वहाँ पे बताया जा रहा है कि उसका पचास प्रतिशत प्रत्येक अभ्यर्थियों को दिया जाएगा। यानी कि अगर आपका जो लिखित परीक्षा हंड्रेड अंक का होने वाला है, ठीक है, और आपने उसमें जितना भी अंक प्राप्त किया, मान के चलते हैं आपने अस्सी अंक लेके आए हंड्रेड में से, तो आपको केवल पचास प्रतिशत उसका दिया जाएगा, यानी कि चालीस नंबर ही आपको दिए जाएंगे, ठीक है। तो अगर आपके अस्सी नंबर आते हैं तो आपको यहाँ से मिल जाएगा चालीस नंबर, ठीक है। ठीक उसके बाद बताया जाता है कि आपने जो भी कोर्स किया है diploma या btech, उसमें जितने भी प्रतिशत है उसमें भी मान के चलते हैं कि आपका अस्सी प्रतिशत है, तो उसका बीस प्रतिशत आपको मिल जाएगा, यानी कि अस्सी का बीस प्रतिशत सोलह अंक, ठीक है। तो यहाँ से आपको सोलह अंक मिल गए। समझ में आ रही होगी हमारी बात। अब उसके बाद फ्रेंड्स बताया जा रहा है कि आपका जो सी I T S है, सी I T S course में जितने भी प्रतिशत अंक आपने प्राप्त किए हैं उसका तीस प्रतिशत अंक आपको मिलेगा। अगर सी I T S में आपने अस्सी अंक प्राप्त किए हैं तो आपको यहाँ से चौबीस अंक मिल जाएगा, ठीक है। तीस परसेंट अगर आप निकालते हैं अस्सी प्रतिशत का, तो इस प्रकार से आप अपना भी मार्क्स निकाल सकते हैं। लेकिन हाँ, टोटल हंड्रेड में जितना भी आप लेके आएंगे एग्जामिनेशन में, उसमें से आपका फिफ्टी परसेंट ही मार्क्स जुड़ने वाला है।
और इतना मार्क्स आपका होने के बाद आप इसको कैलकुलेट कर सकते हैं। और ये जो 25 अंक नीचे दिख रहा है ये उन लोगों के लिए है जो संविदा तौर पे वहाँ पे ऑलरेडी कार्यरत थे और प्रत्येक वर्ष के लिए उनको 5 अंक दिया जाएगा अधिक से अधिक, यानी कि 5 वर्ष तक के लिए उन लोगों ने अगर काम किया है तो उनको 25 अंक एक्स्ट्रा मिल जाएगा, ठीक है। तो इस प्रकार आप अपना कैलकुलेशन कर सकते हैं। यहाँ पे देखिए 6 और 4 10, 4 1 5 2 7 1 8, 80% इस प्रकार से आपका अंक आ जाएगा। और अगर आपका सिलेक्शन होना होगा, 80% कट ऑफ रहता है तो आपका सिलेक्शन हो भी जाएगा। तो यहाँ पे benefit friends C I T S जिन्होंने कोर्स किया है उनको है, क्योंकि 30% एक्स्ट्रा मार्क्स उनको मिल जाएगा, ठीक है। अब बात करते हैं फ्रेंड्स यहाँ पे कि क्या क्वेश्चंस पूछे जा सकते हैं। तो जैसा कि फ्रेंड्स, अ, कुछ कैंडिडेट्स एग्ज़ाम दे के आए हैं, उनसे बात हुई है हमारी, तो उनका कहना है कि आईटीआई लेवल पे जो क्वेश्चंस पूछे गए थे वो थ्योरी बेसिस पे थे ज़्यादातर, और जो न्यूमेरिकल्स हैं बहुत ज़्यादा नहीं पूछे गए थे, डिपेंड अपॉन ट्रेड्स। लेकिन आप अपनी तैयारी पूरी रखिएगा, कोई चाहे कुछ भी बोले, गवर्नमेंट कब किस टाइप का क्वेश्चन पूछ सकती है वो कोई नहीं गेस कर सकता है। तो आप अपना जो आईटीआई का सिलेबस है उसको तो ख़त्म करिए ही करिए, और साथ में फ्रेंड्स अपने न्यूमेरिकल बेस्ड पे भी ज़्यादा ध्यान अब दीजिएगा, क्योंकि अभी आप जो यह फॉर्म भरने वाले हैं डिग्री और diploma वाले, वो पढ़ाएंगे स्टूडेंट्स को, एज अ लेक्चर लेंगे, जो भी सब्जेक्ट है उनका, जो भी ट्रेड है उसको पढ़ाना है वहाँ पे, तो आपको न्यूमेरिकल्स वगैरह भी देने दिखने पड़ेंगे, ठीक है। फिलहाल जो भी इससे पहले एग्जामिनेशन हुआ है उसमें बहुत ज़्यादा न्यूमेरिकल्स नहीं पूछे गए थे, लेकिन अभी वाले में पूछे जा सकते हैं। यहाँ पे टोटल एग्जामिनेशन आपका अगर 100 मार्क्स का रहता है तो इसमें से 80% आपका क्वेश्चन टेक्निकल रहने वाला है और 20% क्वेश्चन आपका जो जनरल एप्टीट्यूड होता है, मैथ, रीजनिंग, इंग्लिश, जीके, ये कम्बिना, कॉम्बिनेशन ऑफ this subjects आपका रहेगा, ठीक है। तो 20 नंबर का आपका यहाँ से रहेगा और 80 नंबर का आपका ट्रेड से रहेगा। तो स्मार्ट स्टडी क्या कहता है कि आपको ट्रेड पे फोकस करना है, रेस्ट ऑफ 20% आप बहुत ज़्यादा उस पर टाइम नहीं दे सकते हैं, क्योंकि टाइम देंगे तो आपका टेक्निकल अभी से पूरा नहीं हो पाएगा। क्योंकि एग्जामिनेशन की बात करें तो डेढ़ महीने के अंदर आपका एग्जामिनेशन ले लिया जाएगा। फॉर्म भरने के लास्ट डेट से डेढ़ महीने के अंदर आपका एग्जामिनेशन कम ख़त्म हो जाएगा, यानी कि अक्टूबर नवंबर तक आपका एग्जामिनेशन ये हो जाएगा, ठीक है। नवंबर, अ, के लास्ट तक आपका एग्जामिनेशन हो सकता है। तो मेहनत ज़बरदस्त करिए और, अ, चैनल से जुड़े रहिए। जो भी अपडेट आता है आपको हम लोग पूरी कोशिश करते हैं सही सही आप तक पहुंचाने की। और अभी भी किसी के माइंड में कोई कन्फ्यूज़न होगा तो नेक्स्ट वीडियो हम और अच्छे से थोड़ा उसको बोर्ड वगैरह पे डिस्क्राइब करके ज़रूर बताने की कोशिश करेंगे। लाइक कर दीजिएगा वीडियो को। मिलते हैं फ्रेंड्स नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।